दोस्तों, अगर आप ixigo एप्लीकेशन पे IRCTC का अकाउंट बनाना चाहते हैं तो सिर्फ पाँच मिनट में दोस्तों आपने मोबाइल फोन से ही ixigo एप्लीकेशन पे IRCTC का अकाउंट बना सकते हैं। तो कैसे दोस्तों ixigo एप्लीकेशन पे IRCTC का अकाउंट बनाते हैं, इसके बारे में आज मैं आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ixigo से IRCTC का अकाउंट बनाने के लिए आप प्ले स्टोर से ixigo एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे, ओपन करेंगे, नोटिफिकेशन परमिशन देंगे तो आप अलाउ करेंगे, आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे और आप कंटिन्यू करेंगे। आप इंटर करेंगे मोबाइल नंबर और कंटिन्यू करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, आप इंटर करेंगे ओटीपी, सबमिट करेंगे। आपके सामने ixigo एप्लीकेशन का कुछ इस टाइप का यूजर इंटरफेस खुल के आ जाएगा। ixigo पे IRCTC का अकाउंट बनाने के लिए नीचे आप प्रोफाइल के सेक्शन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा लिंक your IRCTC account, आप सिंपल सा इस पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देगा रजिस्टर्ड ऑन IRCTC, आप सिंपल सा इस पर क्लिक कर देंगे। अब आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। IRCTC का अकाउंट बनाने के लिए आपको यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल्स देनी है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर अपनी मर्जी का यूजर नेम और password बनाएंगे। अगर आपको दोस्तों यूजर नेम और password बनाने में कोई दिक्कत आ रही है तो फॉर एग्जांपल के लिए दोस्तों आप मेरी स्क्रीन में देख सकते हैं, आपको कुछ इस टाइप का यूजर नेम और password आपको टाइप कर देना है और यहाँ पर आप दोस्तों कंफर्म कर देंगे password और यहाँ प्रेफर्ड लैंग्वेज आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे, हिंदी या इंग्लिश, और यहाँ आप सिक्योरिटी क्वेश्चन आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन की लिस्ट मिल जाती है। तो आपको इनमें से कोई एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेना है। जब भी आप दोस्तों अपना password भूल जाएंगे तो इसी सिक्योरिटी क्वेश्चन के जरिए आप रिकवर कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पर याद रखना है क्या हमने सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट किया था, उसका क्या आपने आंसर दिया, तो यहाँ पर आपको याद रखना। जैसे कि हमने सेलेक्ट कर लिया what was the name of your first school, तो आपका फर्स्ट स्कूल कौन सा है, तो यहाँ पर आपको वही आंसर टाइप कर दें जो भी आपका फर्स्ट स्कूल। अगर ये वाला आप सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करते हैं, इसके बाद आप सिंपल सा दोस्तों कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब आप दोस्तों नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम इंटर करेंगे, यहाँ पर आप लास्ट नेम इंटर करेंगे। अगर आपका कोई मिडिल नेम है तो आप मिडिल नेम इंटर करेंगे। यहाँ आप सेलेक्ट ऑक्यूपेशन आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका व्यवसाय क्या है, आपका ऑक्यूपेशन क्या है, तो यहाँ पर आपको लिस्ट मिल जाती है। जो भी आपका ऑक्यूपेशन है, student, self employed, professional, private, public, government, जो भी आप सिलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो आप अदर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ कॉलम पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कैलेंडर मिल जाता है। तो कैलेंडर से दोस्तों आप यहाँ अपनी डेट ऑफ बर्थ इंटर कर देंगे और यहाँ पर आप अपनी मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करेंगे, मैरिड या अनमेरिड जो भी है आप सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ आप मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी इंटर कर देंगे, आपको यहाँ पर हटा देना इसको, और यहाँ पर आप अपनी करेक्ट ईमेल आईडी इंटर कर देंगे और यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। यहाँ पर आप अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको यहाँ पर अपनी नेशनलिटी इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। सारी डिटेल्स इंटर करने के बाद आप कंटिन्यू करेंगे। अब आप दोस्तों नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको एड्रेस डिटेल देनी है। यहाँ पर आप flat, door, block number enter करेंगे। यहाँ पर आप स्ट्रीट लेन नेम इंटर करेंगे। यहाँ पर अपने एरिया लोकेलिटी का नेम इंटर करेंगे। यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड इंटर करेंगे, स्टेट इंटर करेंगे, सिटी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ आप सिलेक्ट है पोस्ट ऑफिस, आपको यहाँ पर अपना पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अपना फोन नंबर इंटर करेंगे।
अगर आपका रेसिडेंट एड्रेस और ऑफिस एड्रेस सेम है तो आप यहाँ यस कर देंगे। अगर आपका रेसिडेंट एड्रेस और ऑफिस एड्रेस डिफरेंट है तो आप यहाँ पर नो कर देंगे। तो यहाँ पर आपको कंप्लीट आपको अपना ऑफिस एड्रेस इंटर कर देना है। जैसे कि मेरा रेसिडेंट एड्रेस और ऑफिस एड्रेस सेम है तो हम यहाँ पर यस कर देंगे। और नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आप कैप्चा इंटर कर देंगे, यहाँ बॉक्स पे टिक कर देंगे, टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे और आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। आपकी मेल आईडी और मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा तो आप यहाँ ओके कर देंगे। ओके करते ही अब आप सिंपल सा प्रोसीड टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अब आप IRCTC में लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए आप यूजर नेम password इंटर करेंगे जो आपने यूजर नेम password बनाया था, और आप कैप्चा इंटर करेंगे, साइन इन कर लेंगे। अब आप यहाँ पर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को वेरीफाई करेंगे। तो वेरीफाई करने के लिए आप सिंपल सा verify mobile number with OTP आप इस पर क्लिक कर देंगे। आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा, आप इंटर करेंगे ओटीपी, सबमिट करेंगे, आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा। अब आप ईमेल आईडी को वेरीफाई करेंगे तो वेरीफाई ईमेल विद ओटीपी आप सिंपल सा इस पर क्लिक करेंगे और आपकी ईमेल आईडी पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। आप इंटर करेंगे ओटीपी और आप सबमिट करेंगे। ओटीपी सबमिट करते ही आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगा। अब आप क्लिक है टू लॉग इन अगेन पे क्लिक कर देंगे, आप फिर से लॉग इन करेंगे। आप IRCTC की वेबसाइट पे आ जाएंगे। आप ऊपर प्रोफाइल के आइकन पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ से लॉग इन कर सकते हैं। नहीं तो आपको दोस्तों प्ले स्टोर से IRCTC एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। प्ले स्टोर से आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे, ओपन करेंगे, आप इंटर करेंगे user name password captcha enter करेंगे, लॉग इन कर लेंगे। अब आप यहाँ पर जनरेट करेंगे पिन, तो आप यहाँ पर अपनी मर्जी के कोई चार अंक आप यहाँ पर इंटर कर देंगे, यहाँ पर आप कंफर्म करेंगे। जब भी आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे तो आप इसी पिन से लॉगिन कर लेंगे और आप सबमिट करेंगे और आप सक्सेसफुली IRCTC एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे। आपका दोस्तों सक्सेसफुली IRCTC में अकाउंट बन चुका है। अब आप दोस्तों किसी भी एप्लीकेशन से आप ट्रेन का टिकट बुक कर सकते हैं। अगर आप दोस्तों ट्रेन का टिकट बुक करना चाहते हैं, मैंने इस पे पहले से वीडियो बनाया है, आपको लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ऐसे दोस्तों आप IRCTC का अकाउंट बना सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।